अब भाई बिजली ना आवे अब घर चल तू अरे आर मैंनों सोच रहा हूं ये क्यार है गाता इसे भर देता बाद में पिताल जी दुख्य होंगे अरे दोनों गयली चलंगे चल तू चला जाया भाई तुट रहा किलीज में जाना है ठीक है ना काम करिई एक पन मे लीता जा जाए ठीक है ना मैं आ रहा हूं चल ठीक कैना भाई फिर मैं लेट शड़ी हो रहां खुलीज के जिए ठीक है भाई अब तक तो सेड़ जी ने मेरे पीछे पुलिस भी लगा दी होगी मुझे पैसे दे और मैं ज़ट पेड़े यांसे निकलू बाई मैं अपनी तसली तो कर लियू अरीताई तेरे जैसी समझदार ओरत ली इतना टैम लगाव है के अच्छा और खरासोना दे रहा हूँ वो तो थोड़ी सी मुझे पैसो के जरुत है नहीं तो इतना अच्छा सोना मिल सकाए के तो बता भाईया फिर के दे दूँ अरीताई देना क्या है तुझे खरासोना मिल जाएगा हमारा काम चल जायागा अपने जाब से सोच समझ के दे दे अरे फिर भी बता तो सही क्या दे हूँ देख लेताई सोने का भाव 30,000 रुपे से उपर उपर है तुझे एक काम कर मुझे 30 के भावी दे दे ना भाई इतना तो कहीं भी ना हो रहा और के दे बेगी जो देना जल्दी दे मैं तो इस सारे केतने बस 30,000 रुपे दे सकूँ अरे ताई तेने तो खामे के टेम खराब कर दे दिखे है तुझे पताई कितने का सोना है यो कितना काई हो मैं तो इतना ही दूँगी आगे तिरी मर्जी अरे ताई तो एक काम कर 50,000 रुपे दे दे पर जल्दी कर ना भाई मैं 30 की जगा 35 कर सकूँ इसे जादा ना कर सकूँ अरे तो भी मुझे लगए ठकनिक बेटी दिखे है चल चालिस 35 ठीक है पर एक काम करिए सोना बेलकुल बढ़िया है और किसी को पता ना लग जाए ठीक है ठीक बेटे मजी आगे 500 कमाल पैतिस में थोब दिया ये ले पकड़ भाई आपने पैसे भाई भाई पैसे मिल गए मैं जला भाई अरे के हो रहा है यो कुछ ना आज फिर किसी गहने गिर्वी रख ले दिखे है मैं कि उनके घर कहने जाओ हूँ कि गहने गिर्वी रखो जिसको गरज है वो आवे रखने अरे गरज में कभी-कभी मदद भी कर लिया करे है या हर टाइम गहने जमीन गिर्वी रखनी कायाद पड़ी हूँ तुझे ज्यादा वासर ना दो अपने बालको के लिए सब करे है अरे मेरे बालको कुछ ये जाराम कमाल तेरे ज्यादा आग लग लग रही तुई लेके जाएगी छाती पै मैं क्या ये छाती पैर रखे ले जाऊंगी तम जाओ अपना हिला कर लो अरे मैं तो हिला कर लूँगा कभी तुभी कुछ कर लिया कर नन्नी जी आई इधर आ हाँ जी चाय बनाला अर सुन उससे पहले निवाय पानी लिए पीने के लिए खाने भी लियाओं अरे द्वास बन बोल ले मट्रू कहा है वो अरे वो आली है अरे मट्रू तु कहां डेया आज खाली ना घूमरे कट्टे लाए है अरे कट्टे बंदुक छोल मावारत हो रही के खाद के कट्टे लाया हूं तो इंखमर डाल देंगा चोक्षो जाएगी नहीं तो इंखमर जावेगी चल ठीक है अरे अरे लुट गई मैं तो बर्बाद हो गई औरी लख ले गए ना देखिया अरे इस में भी दो कट्टे लगा दे यो भी ठीक हो लेगी माजी क्या बात हो गई अरे भागवान के हो गए कुछ बतावेगी यह ऐसे फटती रहेगी अरे मेरा 35 ठक की लिए गया मुझे कौन पैदा हो गया इस गाम में तेर से बड़ा ठक अरे मेरा 35 अरे के है 35 यो अरे इनके सर कुछ आगा दिख्क है जुत्ती सुगानी पड़ेगी अरे मति रहन डे जुत्ती पुत्ती रहन ले बड़ी है सबसे बड़ी अरे इसे जूती मत सुगादी है कुछ सोना पड़ा हो कुछ पड़ा हो उसे सुगा दे सब खीभ हो जागी आरे मेरा 35 अरे ओ लालच की दुनिया है ऐसी मरेगी लालची अरे कि अचॉट्या ऑफूद्रा ईनिया शोड़ सकाई छॉटेगी और सुना ठीक भी है कुछ ठीक ठाक ना भाई साब के बात होगी अरे छोटी लड़के ने खोन पी रखे उसके बुखाद चड़ रहा दो मीने होगे, क्या करूँ अच्छा, तो किसी अच्छे डोक्टर के दिखाऊ से तू, तू एक काम कर ले पकड़ पैसे ना भाई, पैसे आ जाएंगे मैं जबी दिखा दूँगा कोई बात न तो अपनी छोटी को दिखा ठीक है ना, और कम पड़ है, तो घर जाका ओर लिये ही है ठीक है भाई ये ले, साइन कर अरे मात ने तो कोई गरीब हलाल कर जदिखा है मैंने तो किस से ना हलाल ना किया अरे हलाल नहीं से जटका कहे करे हैं, यो ना पकस्ति किसी को भी किसी के गहने हड़प कर जा, किसी की जमीन गड़प कर जा अरे यहां तक घर भी हड़प कर जाती है यो तुम अपनी जबान बंद रखो, तुमे कुछ ना पता दुनियादारी का अरे मा सब पता दिन दुनिया का, कर खालने दिन करिब बहुभी क्यों के पेट पलात मार रही है भगवान सब देखे हैं? इससे इस बात का बैरा नहीं है, किस दिन भगवान इसके पेट पलात मारती ना, पता निक के होगा अरे मा तुम मान जा, एक दिन इस लालत की बज़े से बहुत दुख ठावेगी अरे हम भी ठालेंगे कटोरा, पर किसी का हक न मारें रामराम जच्चा, रामराम सुजी ताजा बैठ चच्चा, और सुना, सब ठीक ठाग है? हाँ भाई सब ठीक है, तुझे देखके और भी ठीक हो गए, आज सवारी कहाँ चल दी? कुछ ना जच्चा, भाई का व्यासा आ लिया, लो संबालो इसे अरे तो गणी अच्छी बात है रामराम जच्ची रामराम भाई, ये मोटर साइकल दो फर में काठा हो फिर है तुझे ना जच्ची थारे बालक का व्यासा आ लिया, काठ से बाटता फिर हूँ हाँ, यो काम भी जरूरी है, पर रिष्टा काम पे हुआ? रिष्टा तो थारे भाग से नज़्दिक से हो गया, काकडा के रहने वाले हैं काकडा किस के? काकडा बिरपाल मास्टर जी की छोरी से अरे उसे तो मैं भी जानू, बहु सिद्धा मानस है, मगर गरीब है थोला सा गरीब सा मास्टर, अरे वो किये देगा देज में? तीन लाक रुपे लगाने को कह रहा तीन लाक? तीन लाक में तो आजकल फन निचर भी ना हो है अरे कुछ दियो मत दियो, आदमी घणा बड़िया बड़िया आदमी का के चार गेरोगे, जब कुछ लेंड देन को है इना, क्यों छोरें डबरे हो तम? नो ना चाच्ची, छोरी पड़ी लिखी बहुत है पड़ी लिखी है, के बालक पड़वाओगे तम उससे? अरे मा, सब कुछ पैसा ही ना होता, इज़्यत, सोरत, पड़ाई लिखाई भी तो कुछ हो बहुत है तू बालक है, तुझे दुनिया दारी का ना पता, पड़े लिखे लोग, अमारे जैसे पैसे वाड़ू के यहां नोकरी करते हैं, तू अपड़ा काम कर अरे मैं तुझे फेर कहूं, मुप्त के माल का लाला छोड़ दे, वरना किस दिन बहुत पस्ता आवेगी अच्छा चच्चा, मैं चलो तम बतलाओ चल ठीक है भाई, राश्ते में मोटराईला राम चलाईयो, सामने वाले सबंदे हो, खुदी समाल के चलानी पड़े चलो ठीक है, अच्छा राम राम चच्चा, तुम बाब बेटे कान खोल की सुनलो, कल सुधीर को देखने आ रहे हैं, दोनु मिलके बाब बेटे अपने टांग मत अड़ाईयो चोधरी साहब, सुमन हमारी इकली ओलाद है, पानसो बीगा जमीन, घर मकान, बैंक वैलेंस, गाड़ी घोड़ा, सब उसी का है हम भी चाहएं, कि सुमन किसी अच्छे घर में चली जा, और आपके बारे में तो पूछने की जरूरती नहीं, आपका लड़का तो हीरा है हीरा, सारी ब्रादरी जाने है वो बात तो सही है चोदरी साहब, लेकिन हम तो आपके सामने बहुत छोटे आदमी हैं, हमारा रहन सैन तो तम जानते ही हो ये कैसी बात कर दी चोदरी जगबीर सिंग आपने, छोटे तो हम हैं आपके सामने, आप एक बर साधी के हाँ तो करो, फिर देखो चलो चोदरी साहब, ये बताईए, लड़की कितनी पढ़ी लिखी है बै चोदरी साहब योई एक कमी रहेगी, आठवी पास करी थी, उसके बाद अपने माम्मा के चली गई, पढ़ाई छुटगी जब मत्या आगी तो फिर हमने सोचा, अकनोकर चाकर तो हैं काम धाम के लईया, तो कोई जोरूत नहीं है कोई भात ना है, आठमी ही बतेरी है, बाण बेटी को तो बस पढ़ना लिखना आना चाहिए एक हमें देखो, हम पांच भी फैल है, फिर भी हमारे घर का इसाब किताब हम खुद करते हैं यो बात तो ठीक है रगवीर जी, हमारे सुदिन ने तो हमें पास कर रखा, लड़की आठ भी पास, कुछ बात जमी नहीं सही कह रहे हैं पिता जी तू चुप रहे हैं, ब्यासादी का मामला है, तुरन तो आया करहें, चलो तब मेरे साथ, तू भी आ ठीक है चोदिर साब बात करके आते हैं, खड़े हो तूम दोनु कान खोल की सुन लो, एक लोती वेटी है, और पानसो भी का जमीन है, ठीक है, और इतना धंदोलत है, गाड़ी है, घोड़ा है, संज़े आठवी पास बतारा छोरी को, क्या बता आठवी फेलो, अपना सुदी रह में पास है, क्या कहेंगे लोग लोग दरे है मेरे ठेंगे पे, इतना मार लाएगी, सबका मुबंदो जाएगा, लोगों का काम है कहना, तम बस बया की हाक रो मा तू भाई को क्यों डूबा रही है, तने चैर किताब के पड़ली, ग्यान देने ले गया, तम हो रिस्ते की हाक रो, चलो दोनु, चल जी चोधरी साब क्या विचार है, ठीकर अगुईर जी, अब थोड़ा हमें ये बता दो, कि छोरी देखन के लिए कब आँ है, सुब काम में देरी क्यों, इसी इतवार को आजाओ बाबो जी सम्दाने माल खागाई हो गए, पानी पीलो ना बेटा रुक, नन्नी, हाँ माजी, तु इसके लिए बदा माल दूद लिया मेरे वेटा गोड़ी चड़ागा, दुल्ला बनेगा हाँ, वो भी अनपड छोरी से तू चुप कर अनपड? मालदार है वो तमा के दिक्कत है, इस गर में मने तो कभी सुक देखा ना बवव आओगी, माल आओगी, थोड़ा बहुत सुक मुझे भी मिलेगा हाँ, तू ये तो हर टेम, पैसे में शुक दिखाई देवे मैं ना होती ना, तो इस गर में कोवेर होते हाँ, तैने तो पहले से यहां चुता रखे है पिता जी, तम ये नुरा कुस्ती बंद करो मुझे ना व्या करना उस अनपड़ लड़गी ते तू ये कर लिए मा उसते ब्या, धन तो फेर ब्या आवा घर में बिटा, ब्या की तो तो नहा करनी पड़ागी उससे में जबान दिया ही मा तू कुछ जबर्जस्ती मेरे जिन्दी खराब करने पर तुल रही है बिटा, मैं तेरी मा हूँ, तेरा बुरा ना चाओ, मैं तेरे बले की कर रही हूँ तुझे कुछ भी ना पता इस दीन दुनिया का दीन दुनिया का जितना तुझे पता ना, हम उस ते काम चला ले हूँगे क्यों जब रिजस्ती मेरे गले में उस लड़की को बांध रही है मुझे ने करना उस तभिया तुई कर ले उस तभिया, तुई चटजी ए गोड़ी पे गोड़ी पे ना, अर्थी पे जरूर चड़ूंगे ये दितना ब्या की हाना करी तो ये लोग फिर मनने के धमकी यो धमकी दे सक है, मैं भी ती साल से सुनने हूँ इपकी देख लियो, इसने ब्या की हाना करी तो मा मैं भी तेरही बाला कूँ, सुन ले इस बात कूँ मैं दान दहिज के चक्कर में आकर, मैं उस अनपर लड़की साधी न कर सकता मुझे लड़की ची ये संसकारी, पड़ी लिखी, चैवा गरीब क्यों न हो, डांगर क्यों न चराती हो ये आज बहुत जल्दी चाराल आई तो ही न, भूक की तो न रहा गी है ये अरे ने कुछ खाने को भी दिया या नहीं पिता जी, ये खूब पेड भर के खाके आई, अब थारे ते कुछ न मांगे, वो तो मुझे कॉलेज का कुछ काम है, मैं इस मारे ने जल्दी ले आई किताब ले की साथ चले जाती पिता जी, वहाँ पढ़ने को इराजवी भते रहा, एक मिनट पढ़े ये फिर दस पेड़ों पे कुदार मारे ये यू मैंने सारा याद गर खा दी दी, को तो सुनाओ भी तु रहेंड दे, मुझे पता तानी कितना याद किया है, तेरा ना पेपर में वो गोल वाल अंड आएगा, फिर उबाल की खाली ही उसे जगड़ो मतने दोन्नों बैन भाईया, हाथ मुँ दोलो, और रोटी खा के फेर पढ़ लियो, चलो अच्छा मैं बजार जा रहा हूँ, बनिये के कुछ पैसे दे के आने उन्हें दिया हूँ, ठीक है जाओ अरे के नीद ना आ रही, अरे नीद कैसा आवगी यार, मा की बात ने नीद उलादी दिख्खे, मा ठीक कह रही है, भावी आवेगी, मा लावेगी, कुछ फाइदा मेरा भी होगा, यू टैम मजा का ना यार, मा की बात नमाने हिम्मत है तेर में, इस घर में कर सके है कोई हिम्मत तो दिखानी पड़ेगी, कर दे हिम्मत, के करूँ, अरे भाग जा तीन-चार दिन क्या, हाँ भाग जा तन्य तो कह दी, अर माने कुछ कर लिये तो, तु बावला हो रहा है, जो दो-दो रुपे के गरीवों का खून चूस लेवे, मर रही है कहीं, अरे यवा महरी म चलंग से डर रहा ना, तो मात्य पर चाबल लगवाले, लिया ना अन पड़ी हाँ, अरे अमीर बात की छोरी है, पुरे घर में न केल कर देगी, और तेरे भी कर देगी, भाग जा भाग, बचा ले अपनी जान, पर जाओं कहाँ, अरे इस्ते दारी मत जीए मत ना, मात सारी जग पता काड़ लेगी, कहता तो ठीक रहा, मैं जा रहा हूं, हरीस दोर है, हरीस कोन है, अरे वो ही जिसने मेरी गयल में करी, ठीक कह रहा तू, एक नमबर सिस्टम रहे होगा, वहाँ, बढ़ी हा रहे होगा, ठीक है, फिर तू दो चार दिम ठंडा माल बन जागा, आज य होगी, क्या, अरे यार, मैं तो ऐसे लिखेड़े हैं, खेट पर जा रहा हूं, बजार जाना पड़ेगा, कुछ लिखते गुद्रे लाने पड़ेंगे, अरे यूरा बजार, पर मुझे थोड़े से काम है, हाँ तो तो अपना काम निम्टा, मैं बजार होगा, अकेले जाता के कर रहा है, अरे के कर रहा है, क्या हुआ, पानी तो भर ले, उत्तरी, अरे राजू वो गिर लिया, उठा, राजू उठा, राजू उठा, भाजी आदमें इतने अकल नहीं होती, पथर कहीं होई गेर दे, कोई मरो चेकीरो, कोई बात निया, आप उठीए, मेरा पर पास अराम से, आप इधर बैठीए, ये मेरा घर है, मैं अभी दबाई लेके आती हूँ, राजू, ध्यान रखे, ठीक है दीदी, भाजी आदमें, बिल्कुल अकल नहीं होती, बहुत दर्द हो रहोगा बाबुजी, अ तम डाक्टर हो? ना, डाक्टर तो ना हूँ, पर बनने की तैयारी जरूर कर रही हूँ, मुझे लोगों की सेवा करना, पशुपक्षी की सेवा करना बहुत अच्छा लगता है, और पता है, मैं डाक्टर पैसा कमाने के लिए नहीं, बलकि मानवता की सेवा करने के लिए बनना चाहती हूँ बहुती अच्छी बात है आतो धन्यवाद अरे इसमें धन्यवाद की क्या बात ये तो हमारा फर्ज था चल राजी तुझे हजार बार कैदी अके तेरे यो लालेट एक तिन इस घर कर नास करावेगा मानी तो तुँ है नहीं भगा देन छोड़ा घरते बागना तो उसे मैं सिखाऊंगी जाएगा कहां लोटके तो यहीं आएगा बढ़ा उसे दुनियादारी का पता है मा के तो सारे अर्मानों पे पानी भीर गया भाई अर्मान जो संतोष चाती है वो करकी रहती है यो तो सारे गाउं जाना है तेरे तिरिया चरित्र को चुपरो तुम अरा कहां चला भी बंठन कै अरा बिजनिस की सोच रहा हूं अच्छा जी? ऐसे लत्य जुद्धे पार के परेश की बिजनिस सोच जा ए तू है? कहीं जाना पड़ागा तो कपड़े तो सही पार के जाऊंzyst तो नुइ तो पूछ रहा हूं जा का रहा है सोच रहा हूं गाए पालनों गाएं? बहुत बड़िया, मैं पूछ कुछ रहा हूँ, तु बता कुछ ओर रहा हूँ, खेर बहुत बढ़िया काम है दूध का भाई, हसने की बात ना है, सरकार भी पूरह सपोर्ट कर रही है बहिफ सरकार का तैं मुझे पता नहीं के कर रही, के नहीं कर रही, खेर, दूद का काम भी बहुत बढ़ीया काम है मैं सोच रहूँ, सोए गाह बांधलू तु कर ले न, समाश्चा की है, अब तो सरकार भी खुब सा दे रही है शमश्या उनके लेने की नहीं है, उनके देख भालगी है हमारे गाव में ताव रह वे, उसे डोहरों की बहुत परक है अच्छा उसके पास जाऊं चल मैं भी चल रहूं, मैं यहां के अंडे दें हुआ चल तो फिर चल ताव राम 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 जी ताव ताई दिखाई नदेरी कहां गई है भाया वो लखड़ी जुगने गई है अच्छा अरे लाली पानी लई हो लाई पिता जी यू भाई कौन है, इसके तो चोट चाड़ सी भी लग रही है ताव यू मेरे दोस्त है गाउं में आते ही चोट से सुआग़ तो आ इसका अरे चोट चाड़ तो लगती रहे दो गिलास हल्दी का दूद पियेगा ठीक हो जावेगा और बताओ कैसे आना हुआ आना क्या, सो एक गाये खरीदने की सोच रहूँ सो क्या दोसों खरीदो आजकल तो गाये के दूद की बहुत मांगे भाईया और सरकार भी गाये पालने के लिए बहुत सुभिता दे रही है तो तुम मेरे साथ हो मैं टेंसन फ्री हो जाओं बिल्कुल, जब कहो के खड़ा मिलूँगा ठीक है ठीक है तो ताओ चले अरे कहा चले दूदूद पी कर जाईयो इसके लिए हल्दी का दूद मगा रहा हूं तो दूद की क्या बात या भी ठाराई दूद है बहा में भी ठाराई दूद है तुमने बता दिया हल्दी की लिए ना यीव मैं जरूर कर लूँआ ठीक है भाई कर अरे चल अरे चल भाई कहां खो रहा है सुजाता ओ सुजाता हाँ पिता जी टाइम हो गया ढोरों को चराने ले जा देखिये रात मत कर लियो जल्दी आ जाई हो हाँ पिता जी जहां जावे वही बैठ जावे अरे धूध पिण था यार ताने यार दूध नी पिन दिया आई अरे सुल्ले घर जाके धूध पिलियो अरे चूतियो धूध पिन आ है यार तू समझ नहीं रहा है यार प्लीज यार अरे यार घर पिलवा दूध gesam इस ारे तू चल पागल हो रहा दूदी दूद बस पता नहीं कहां गया अब तक ना आया, पता नहीं कहां गया क्या क्लै थी तू एक गंदा हो गया चाहिको बोले हो ए शुदरeern राम, राम शुदराइन, है क। सुद्धीर सुद्धीर ना है, के काम है वो बता, पैसे देले की बात तो न है, पैसे देले की तो कोई बात न है, इसे तू पैसे की बता, अगर तुझे पैसे चाहां, तो घर से जमिन जात के काईल दिया, गहने सेने लिया, अगर तुझे पैसे देने हैं, तो दे जा, ना जी मैं तो मिलना आया, काफी दिन होगे आसकरने में अरे आप यहां हां मैं यहां आप भी क्या यहां गायबेश चराने आये हैं मैं कोई बकरी चरान थोड़ी आया हूं तरह नाम पूछनाया हूं गरीबों का कौन नाम पूछता है गरीबों का नाम कुछ तो होता होगा हां होते तो हैं क्या है तुम्हारा नाम यह मेरी दिदी का नाम है सुझाता और मेरा नाम है राजू अच्छा तो तम यहीं आये करो डांगर चरान है ना ना कदी कदी आमारे पिताजी भी आजा अच्छा अब आपकी चोट कैसी है चोट चोड तो थार हाथ लग तू ठीक होगी थी बाकी का सरब देख के पूरी होगी अब तो चीज है न चबक हल्दी वाला दूद पिया था अब कोई जरूत ना हल्दी वाले दूद की ए राजू नीचे उतर घर चल रहे हैं आ रहा हूं दीदी जल दिया कल किस टेम आओगे यही सांच को चार बजे ठीक है ठीक है क्या मतलब मैं यहीं मिल जाओँगा यहां क्यों क्यों काई तो जवाब ना है चलें दीदी अरी मा सुदीर भाई का होगा और कैसा होगा उसने संतोस से पंगा लिया है उसे किम्मत तो चुकानी पड़ेगी अरी मा इतनी जवर्जस्ती भी ठीक ना होती पर तू समंझती ना पर तुझे तो हमसे प्यारी ना है इस पैसे के चक्करम किसी दिन हमें भी ले बैठेगी तू ज़्यादा बहसर ना देवे तेर को के पता पैसे के कीमत के होगे है पता ना मा को ऐसी छोरी क्यों दिखाई देती अब माचा मानने है और ना मानने है पर ब्यातुस लड़किती करना अरे लाली धोरों को मैं चरागे ला रहा हूँ तू पढ़ती रहे रुक जाओ मैं भी चल रहे हूँ तू चार लकड़ी लाओंगे फिर धूफ हो जाओगी चल ठीक है आजा तू का चला वाई पिताजी मैं भी थरी कहल चल लाओं ने तो माचा टेंडी मुझे बठागा पढ़ावागी है इसी ठीक है आजा आप यहाँ बैठ तो सही किसी ने देख लिया तो देख लेन दे के बात होगी आप आपकी चोट कैसी है चोट हाँ अब बिल्कुल ठीक है पर तू आज गई न डंगर चराण ना आज तो पिताजी गए एक बात कहूं तू मुझे बहुत अच्छी लगए ब्याकरेगी मेरते नहीं क्यों के बात होगी आप बड़े आदमी हैं और हम छोटे प्यार में कोई बड़ा छोटा नहीं होता मेरे पिताजी मुझे जान से मार देंगे हम भया कोई भाग के थोड़ी कर रहे हैं मा और पिताजी की मर्दी से करेंगे तू अपने मन की बता मैं अपने मन की किये बताऊं वो तो कब कथारा हो गया हरीज भाई तू कुछ भी कर कैसे भी कर उस लड़की ये पिता जी तबात कर मुझे उस लड़की दे साधी करनी है कह तो तू सही रहा पर अपनी मा को भी देख लियो उस गरीब घर में बिहा होन देगी मा तो लाल सी है पर है तो माई मा को भी समझा आँगे और पिता जी कोई दिक्कत है इनी चल ठीक है मैं बात करूँ हूँ भाई कैसे भी कर इस काम को निमटवा दे चिंता मत कर तू बे फिकर रहे है देखो ताओ जी सुदीर के घर बार और चरीतर के बारे में तो मैंने बताई दिया है सुजाता माँ बहुत खुस रहेगी हमने तो सपने भी भी नहीं सोचा था हमारी सुजाता गर रिष्टा इतने बड़े घर में होगा आप चौदीर साब से बात करो मैं सुजाता से बात करता हूँ ठीक जी ए भगवान तेरा लाख लाख सुकर मेरी बच्ची का इतने बड़े घर में रिस्ता होगा पर मातमा तुम मुझे भूल तो नहीं जाओगे न तुझे भूला जा भला तु तो मेरे रग-रग में बस ही हुई है तुम कत्तक वापिस आ जाओगे बस बहुत जल्दी फिर तुम मुझे अपनी ग्याल लेके चलोगे हाँ इक पर बात तो कर लू मा मान जाएंगी वा तो बिल्कुल नहीं मान रहा है वा तो मनानी पड़ेगी मैं इतने दिन तुम्हारे बिना कैसे रहूँगी फोन बात करूँआ न और हाँ तु अपना नंबर तो दे दे फोन मेरे पास तो फोन भी ना है एक वो छोटा वाला फोन है वो भी घर पे धरा रहे तो वो ही दे दे अच्छा लिखो पर यहां फोन मिलते ना है मनने तो कदी थारे धोरे भी फोन न देखा फोन तो मैं ले रहूँ पर यह स्वीच ओप कर रखा है फिर घर ते फोन आवगा माल अड़ेगी पर मैं घर जाके ना रोज तेर ते बात करे करूँआ मुझे हसा के फिर रुला मत दिये तू अब तक अपने सुधीर को नी समझी जब तुझे एक बर अपना माल लिया तो माल लिया यह दुनिया इंगे के इंगे हो जी हो पर मैं तुझे ने छोड़ू अरे आ गया भाई तू आ लिया अरे तेरे जाने के बाद बड़ा सांग हुआ मन ने तेरे पर भोध फोन मिलाया तेरा लंबर ही ना लग रहा हरी इसका लंबर ना हा हुआ के बात तो बता अरे हुआ के माने खपर भर दिये अरे भी यह लड़की वालन तो नूक है दी हमने तो काड़ बाट दिये, रिष्टेदारी में गाम में हर जगे पता है, हम तो उल्टा रिष्टा ले में ना, और इंगे पापा दवाब माग, अच्छा यो तो बहुत बढ़े होया बई, मा की बीच्छा पूरी होगी, और मेरी भी जान बचगी, मा की बीच्छा पूरी ह अब तो जहलना ही पड़ेगा, माली, माली, मा तु आली, मा तु आली, पर वो का है, रामजादा, मुझे ना पता, हम, रुक तु, जोगा गर से, तोजी बोस हो करने गर से बागने का, रुक, तुझे मा बता, हम, हम, रुक, अरी मा बस कर, मा मुझे बकस दे, तुन की खाला है, तेरी टकर लेकिना, मा अब क्या बकस दे, भाग जहिए, तेरे भागणे से संतो उसका कोई काम रुक है, के, अरी मा तुन सारा संसार समाल राखा, तु मुझे बकस दे, बस, बकस दिया, पर मैं जाकाउंगी, वहां तु जहां क्या भ वहीं भ्याकरवां काणी हो लंगडी हो लुल्ली हो जहां कैव की वहीं भ्याकरवां ठीक है इसके लिए रोटी लगा दे अरे गुडवी लिए थोड़ा सा बहुत दिनों के गुड़ देखू कर दोड़र हो लुत को अरे रोटार। मा, ओहो, रसोई में लख रही है मा तो, जाओं ना जाओं, साप के विल में हाथ देने ही पढ़ेगा मा, तू रसोई में? हाँ में रसोई में? क्यों नन्नी का गई? उसकी भाबी की तब यत खराब होगी, उससे देखन गई अच्छा, और वा राहूल की भव सुमन? वो दोनू बजार जले गई मा, मैं तेरी ने ऐसी भव लवा, जो तुझे काम को भी हाथ ना लगान दे तू लिया बेटे, राहूल की भव सक तेरी भव, 21 रोनी चाहिए तू चिंता मत करे मा, तू बस अपना आसिरवाद बनाव राख, सारे काम हो जगे तू जीता रहे बेटा, बस यो घरे, सारे इलाके में मुझे उपर ले जाना है अरी मेरी मा, प्यारी मा ले बई, पी ले, ना ना यार, मेरे खांदान में तो इसको हाथ में लगाता कोई अरे तू ये ले ले, इसमें तो खरावी ना है ना ना खरावी तो इसमें बहुत हैं अब तो यार राहुल जाद संध मत बनें अब तू वह वाला रहुल नहें अब तू करोडश पती रहुल है और पूरे गाम में तेरे अवराप बरगी आसा में नहीं है कोई ना ना यार एची कोई बात न अरे ले दम तो मार यार अरे पिले यार क्यों इतने भाव खा रहा है ले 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 पैग ले पैग ना ना अरे ले ले अरे दोस्तों के गुटना दे सकता है यार ले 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 यार यार ये कहां दोस्तों की बात मान रहा ये तो बड़ा अदिमी हो गया अरे यार ऐसी कोई बात ना दोस्तों की बात न मानूँ और किस की मानूँ आ ले लेता हूँ खेंच जा तो आप हलो हलो कैसी हो सुझाता मैं तो ठीक हूँ पर तुम बिलकुल अच्छे ना हूँ क्यों के गलती होगी मेर पर इतने दिन होगे तुमने एक फोन भी ना करा कितने दिन होगे यार बस दो इदिन तो हुए है तुम्हारे लिए दो दिन होगे पर मुझे तो यू लग रा जैसे दो जनम बीत लिए तुम कद आओगे मुझे लेने बस आल लग रहा हूँ घर में थोड़ा माहौल सा बना लू आल लग रहा हूँ बस तुझे लेन ठीक है तुम ना माहौली बना लो तब तक मेरी जान ही निकल जागी ऐसे न क्या ही करते हैं ठीक है पर तुम माहौल जल्दी बना लो तुचिंता बद ना करे बस मैं आल लग रहा हूँ तुम्हारे बिना आप रहा नी जाता तेवर काड मान ले भी को ले बैं 20 मेरी तरफ मैं 20DD मैल क्रें ना मेरी तरफ से कुछ ना अर जब लगा रहा है तो लगान दे ना अरे इसमें ब्रुणी कही है भाई ज़ो अगर जीट गया तो फिर 4 singing आफ देब सब ढ़ रहा ले भाई हम तो गड़ी गया ले भाई भाई मैं भी गड़ी गया भाई साब जीत गया दोनों को ठाले क्या बात अलग अरे भाई तेरे तो मुझा के अभी तो तुक्रा मेरे पास पैसे ना है चल खेलते हैं और भी अरे भाई चल दी वाद अरे तो पांग सो किया है तो करो भी चलो भाई आजाओ अजया ने बड़ी मेरी हजार किया हजार मेरे जमा भाई मेरे पर तो पैसे है ना भाई मेरे तू लगा दे अजयार इसके पांग सो अंदर पांग सो मेरे तेख लो भाई या जोन से में दम होना आ जाओ ले भाई या तू ले जाओ शुलो भाई शुलो भाई बाटो बाटो दो बारा अरह मेरे पर तो पैसे भी ना है भाई पैसे का जुआड कर ले पैसे का जुआड करों यार या तो अजीब जवर दस्ति है मैं आ आ था हूँ कुछ पैसे का जुगार तो कर पैसे का जुगार तो करना पड़ेगा ऐसा कैसे चलेगी भाई आज ही आज इसने डाट लो करो इसका काम है सुचा था गाफोर है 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 कैसे हो मैं ठीक हूँ तू सुना मैं वैसी हूँ जिस हाल में तूम मुझे छोड़ गये थे बई तू ऐसी दुख भरी बात मत करे कर तुम कब आउगे मुझे ले ने घर में माहूल बढा कि ना अर्य माहूल तो मैंने पुरा बढा लिया बस खेट का ठोड़ा सा काम सरह रह रहा है यूझ रहा हो तुझे लें पता नहीं वो दिन कद आओगा जब तुम मुझे लेने आओगे वो दिन बस आ लिया तु चिं परिसांसा हो रहा है परिसांसा क्यों वो आंकित का फोन आ है आकि माम में अस्पताल में है नू कैरे आ वो कुछ पैसे की जरूसी है कुछ पैसे पढ़े हो तो दियाऊंगा उसे अच्छा पैसे देना चाहारा है एक काम कर PANCHS-KHP पढ़े हैं ले देती ठीक है न अरे चलो लगाओ बाजी लिया आया भाई पैसे अरे हमारा पैसें की कौन सी कभी है चलो भई चलो अजा चलो सुजाता ओ रहे ये बेटा सुदीर का कोई फोन होना आया था हमा फोन तो आया था अरे क्ये कह रहा था कब तक आवेगा पिता जी वो अभी टैम नहीं होने खेत में कुछ काम सा फैल रखे ये इन बड़े लोगों की यही बात खतनाक है इनों के काम ही नहीं सिमटते चल तू टैंसन मतले काम खतम करके आ जाओगा पता कुछ नहीं आवेगा या नहीं आवेगा आवगा क्यों ना दू कद सी आवे मिलन मने तेरी याद या मार गई तेरी देख देख कै बाट यो साजन मे तो हार गई तेरी देख देख के बाट यो सा जल मैं तो हार गई मैं कली नार तन बार बार रह कित कित जा के टोंगी मैं किसके आगे दुख सुनाओं किसके आगे रोंगी मैं कली नार तन बार बार रह कित कित जा के टोंगी मैं किसके आगे दुख सुनाओं किसके आगे रोंगी मैं तेरे तन दूर ना जाओंगी या बात मने हर बार कही तेरी देख देख के बाट यो सा जन मैं तो हार गई तेरी देख देख के बाट यो साजन मैं तो हार गई बाक अदसी आवे रात मिलन की मेरे तैज़द बुल लेगा कुछ मेरी बात सुनेगा और कुछ अपने दिल की खुल लेगा तसके जिन्देवाल तुमिलन नाया करके मैं इंतचार गई तेरी देख देख के बाट यो साजन मैं तो हार गई तेरी देख देख के बाट यो साजन मैं तो हार गई तेरी देख देख के बाट यो साजन मैं तो हार गई तेरी देख देख के बाट यो साजन मैं तो हार गई जोद्रे साब से बात हुई शादी के बारे में? हाँ बात हुई पर मा मानने को तयार नहीं है धंदोलत के चकर में उन्हें मेरी खुसे दिखाई नहीं देती पर मा तो मा है मान नहीं जाएगी जब शादी होगी तो मा को भी मानना पड़ेगा ताओ जी सुधीर सही कह रहा तुम इन दोनों की शादी करा दो सुझा तो सुधीर के साथ बहुत खुस रहेगी बेटा मुझे तो तेरे संस्कार बहुत अच्छे लगे और तेरा सौबा वी बहुत अच्छा लगा और मुझे विश्वास है क्या मेरी बेटी को बहुत खुस रखेगा तो मा पिताजी मा राम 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 पिताजी राम राम अरे बड़ा खुस नजिरा रहा है मा वो इंगे तिंगे के देखा है बात हुबता वो मा मैं तरी ना बहु लाया हूं बहु का है बार बार अरे तुल्लू का पठा के बहु को अंदला हां हां सुमन नन्नी देखो जल्दी सी बार आओ गर में बहु आईए चलो जीती रे बिटा देज गाए मा दूलनी देज है लेके निकल जा इसको अपने गंदे कदम मेरे घर में मत रख दियो मा जी खबरदार मुझे मा जी कही जैसे आई ती मैसे बापे सोले मा मेरी बात तो सुनो सुन रखिये तेरी तन्य तो मारे नाक कटवा दी लेके निकल अपनी सजनी को यासे मा जी मैं आपके यह नौकरानी बन के रह लूँगे मुझे मत निकालो मा जी मेरे मा ता पीता तो जीते जी मर जाएंगे तेरे माबाब मर जाएंगे तो मैं क्या करूँ निकल या से कंगली कहीं की मा क्ये कह रही है तू या इस घर की भव है इस घर की भव ये कत्ते ही ने बन सकती तू ऐसी मत बन है दीतीरिवास भव को घर मान दे यो लक्षमिय कभी ऐसी मानती हो ऐसी कंगली लक्षमी होती होगी भला तू भी कदीश घर में ऐसी आई थी तमने तो घर का नास करने की ठान रखी है अरी मा तु मेरी सुन हाँ सुनाना बेटा तेरी सुनाना अरी भाब्वी को अंदर ले चलना सुचाता आप क्यू परिशान हो रहे हो अरे यार मा तरीकल अच्छा वेवार नहीं करती वो हमारी मा है वो हमारे साथ कभी गलत करी नहीं सकती अरे तू नजानती मा को मैं जानती हूँ सबकी मा बस मा होती हाँ थोड़ी कुसेल जरूर है लेकिन आप देखना मैं उनकी इतनी सेवा करूंगी ना कि वो एक दिन मुझे बहुत प्यार करेंगी खयाल तो अच्छा है पर ऐसा हुए तो ना उसनाज तक मारे बाप की नी सुनी तू तो चीजी क्या आप परिशान मत हो आप बस अपने काम पे ध्यान दो और मैं उनकी सेवा में ध्यान देती हूँ आप देखना एक दिन सब ठीक हो जाएगा चल देखेंगे वैसा मा के चक्कर में अपना कीमती टाइम क्यों खराब कर रहे हैं सुजाता जी माजी या वेटा देख वेटा मैं जानू हूँ गरीबी भूत पूरी चीज हो है जी माजी ये भी मैं जानू हूँ तुने मेरे बेटे सुदीर को अपने प्रेम जाल में क्यों फसाया है माजी आप क्या कह रही हैं ये ले दो लाख रुपया और मेरे बेटे सुदीर का पिछा छोड़ दे माजी ये क्या कह रही हैं आप वो मेरे पती हैं मेरे परमेश्वर हैं इन पैसों के लिए मैं उन्हें कैसे छोड़ दू और कितने पैसे चाहिए तुझे तेरी ओकात तो दो हजार रुपय की भी नहीं है दीदी? ये पकड़े और सुदीर के आणे से पहले यहसे निकल जा माजी, ये मेरा घर है, मैं इसे छोड़ के कहीं नहीं जा सकती अब तो मेरे यहां से अर्थी ही जाएगी जोर, निकल यहां से, गंगली कहीं की बड़ी रही हैं, नोकरानी से ज़्यादा तेरी कोई उकात नहीं है और सुन, मेरे कमरे में मेरे बिना इजाज़त के पैर भी मत रख देना और सुन, मेरे कपड़े दो ननी, एक बात है इस घर को नरक बना रहा है, ननी इस बुढ़ियाने घनी अंत की तार रखी है सही कह रहे हैं, मेरा भी बिल्कुल माननी लगता जिस घर में, राम ज़्यादा छोरा और सीटा ज़्याजी बहुत अच्छार होता है उस घर का नमक खाना भी हराम है हम करवी क्या सकें, हम तो गरीब आदमी है गरीब हुए तो क्या हुआ, कोई इसी से काम चलेगा, लात मारते हैं आशी जोगरी को ननी, उरे क्वा आई मा जी किसलिए बुलाव है ये अक्तिय अचार के इलावा और कुछ काम है इन्हें यह ले यह क्या है, यह थारा हिसाब है मतलब मतलब आज के बाद, थार इस घर में कोई जुरुत ना है अब इस घर में हमें रहना भी नहीं है अच्छा हो, आपने इसाब देते हैं वर्नाप खुरी साब लेने वाले थे हम तो बड़ा लाड़ साब हो रहा है लाड़ साब तो ना हो रहा है पर इस घर में बहुत कुछ हो रहा है मार पेतों सायन ना होता चलो इस घर से जाओ, निकलो जा रहे हाँ है अच्छा हो रहा है अच्छा हो सो गए के नींद आ गई तू मेरी मा की ना कितनी भी सेवा कर लिए ठीक है पर तू से नहीं बदल सकती और आज तो उसने सारे नोकर भी भगा दिये सारा काम तेरपी करवाओगी तो के बात होगी घर में दो-दो बहुरानियों की होते हुए भी नोकरों की जरूरत भी के है दो-दो बहुरानी, एक नोकरानी और एक महरानी यह आप कैसे बात कर रहे हैं और घर में काम है भी कितना इतना काम तो मैं यू भागते भागते ही कर दूँगी भागती भागती ना वे तरपर काम करवा करवा का भगा देंगे अच्छा आप अपनी सुजाता को इतना कमजोर मान रहे हैं आप देखना मैं अपनी सेवा से इस घर को अपना बना लूँगी तु इस संसार को बदल सका है पर तु मेरी मा को नहीं बदल सकती आप बस देखते जाओ मैं तो देखी रहा हूँ यहले इसे बीटिक से दोना ले पकड़ दो के कमरे में लेक्या आई ने क्या आशी कर रहे है ठीक से दुबा परत बढ़ने ना होतने पर दो आशी कर दो कर दोके कर दो दो कर दो झा़ए तो पंचाने कि अधिया है तुछे दिखते हैं कैसे पहुंचा लगारी तुझे पता नहीं में आरी हूं तुछे पता हैं में आ रही हूं सारे में गिला कर दिया चला है गवार कहींगी देखिये इसे ठीक से लगा लिए ज़ाडू को अरे सुनती है एक बात कहूं था कहो तम भी कहन लग गया अब तु इस बहुपए जाज़त्य चार मत करें ये गरीब मावाब की बेटी है इसके दिल की निकली बद्वा तुछ पर बहुत भारी पड़ेगी इसकी दुआ तम लेलो ये कलमुई मेरे गर से निकलती नहीं मरती भी नहीं ये चली जाए तो मैं अपड़े बेटे की दूसरी साधी कर लू कलमुई कहें की मका आसमान में थुका गिरेवान में आयकर है भगवान ता डर स остав नहीं किसी से डरती ये किसी दबना सिखएं संतोस वही करती है जो संतोस का दिल चाहता है शमजे łat-र यार यह भी ख़तम होली मजा भी ना अंचर और मंगालो नहां अर भाज़ भी दो खतम होलिए मेर पाब पंदरें लाल तो भाप भी थे लिया है अपने भाई से लिया और नहीं सराप के चुट कि पैसे मैं उससे नहीं मांग सकता वह तो बहुत देवताए इनसान है मैं तो पहली मांग मांग कर सरविंदा हूं उस से अब फिर तो पालिटी खतम अरे ऐसे कैसे हो जाएग मैं करता हूँ जुगाड़ भाइसाब भाइसाब उठी भाइसाब ये क्या हाल बना रखा है आपने अमेरों के यह हाल होते हैं भाइसाब नशा बहुत बुरी चीज होती है इंसान को इंसान नहीं रहने देती है इंसान को बना चाब है हम आग देग देग निंतर सु्क को क्या पता अमीरो के ठाट बाट जलो आओ अंदर नोक्रों के मूहिं लगा कर सेंग झाल झाल दीदी, भाई साब को समझाईएगा, इतनी दारू ना पिया करें तो के पियें? तेरी ढाल मारा खून? दीदी, दारू विनाश की जड़ है तुझे के पता शराब किस मज़े का नाम है? एकास ब्रांड का नाम बता सके तू? मुझे तो बस इतना पता है कि नशा नास की जड़ है ओ गमार, तू अपनी अवकात मेरे, इस घर की नोकरानी है, चल जा, अपना काम कर क्यो रे कलमुई? तुझे ये कही दिना अपने काम से बतलब रखिये तू इस घर की मालकर्ण समझ रिये क्या? तू इस घर की नोकरानी के लायक भी ना है और इस कमरे में क्यों आई थी? कुछ चुगाने आई थी क्या तू? मा जी मैं तू बस बाहर निकल, बासन कर ले जा तू आराम कर ले, कुछ ची ये तू मुझे बता देना, ठीक है बिटा? फोन मिला यो तन्नक, छोरी सा बात करने गुजी कर रहा मेरा अच्छा, ले भाबी जी, आपके घर से फोन आए मा का फोन हा मा, राम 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 बेटी, राम राम, ठीक है तू? हा मा, मैं अच्छी हूँ ये तेरी सास भी ठीक है? हा मा, वो भी बहुत अच्छी है बिल्कुल थारी तरह है मा, मुझे बहुत प्यार करे है और पता है मा, मुझे कुछ काम भी नहीं करने देती, सारा काम या तो नौकर करें, या फिर वो खुद करें, मुझे घर की रानी बिना के रखा है बेटी, अब तू न काम मत करन देकर, बड़ी बूटी होगी, अब सारा काम तू कर लेकर मा वो मुझे कुछ करने ना देती और घरबार कैसा तेरा तुझे पसंतों आया है मा घर मा घर तो बिल्कु स्वर्च जैसा है पता है मा छोटी भाई जैसा मेरा देवर है और छोटी बहन जैसी देवरानी मा और पिताजी जैसे न मेरे ससूर है सब लोग बहुत अच्छे है मा मुझे पलकों पे बिठा के रखते है मुझे तो जमी पे पाओ भी नहीं रखने देते मा सब बहुत अच्छे है भगवान ना हमारी सुल्ली तू सुकी है तो हमारे मन में भी शानती है ले अपने पिताजी से बात कर ले हाँ हैलो नमस्ते पिता जी नमस्ते लाली जीती रहे तुछ ठीक है हाँ पिता जी मैं बहुत अच्छी हूँ हमारे चौदरी साप कैसे हैं पिता जी बिलकुल आपकी तरह है पता है मुझे बेटा-बेटा कहके बुलाते अरे वो राजुजित का रहा तेरे बास आने के लिए पिता जी वो यहां के करेगा अब कुछ दिनों में मैं इन्हें लेके आ जाओंगी न तुम परिशान मत हो यह पिता जी अरे वो रोज जित कर रहा तेरे पास आने की कह रहा दीदी की सुस्राल देखके आऊंगा पिता जी मैं तो मनाई करूंगी बाकी थारी मर्जी ठीक है लाली आउंगे हम दो चार दिन में हैं ठीक है पिता जी आजाएए नमस्ते पिता जी नमस्ते लाली तेरे ते हजार बार कह दी थोड़ा बहुत काम छोटी बहुत से सुमन से भी करा लिए अगर बहुकों बिगाड़ा ना करते वो काम करने आई है यहां पे आपने बाप के से इतना माल लेके आई है वो चाहए तो आपने लिए अपने घरमत दस नोकर रख सकती है तो फिर तू उतनोकर रख ले तीनोकर तेने भगा दिये इस सुमन को देखो इतना माल लेके आई यह सोने के अंगुठी यहार यह कान के और हाँ एक लोती अपने माबाप की बेटी है वो यहां काम करेगी चाहे अंगुठी बेटी हो चाहे गरीब की बहुतो बहु बहु हो यह करे यह जितना काम तो शुयाता सकराती न अगर उसका दसवन इससा वी तो उसमन सकराव है तुझे जूर्म की पतासल जाव है तुम्हे बड़ा तरस आख तुम्हारा क्या चकर है उसकलमुई से पूरी एक तोले की अंगुठी थी, सुमन लाई थी क्या हुआ माजी? क्या हुआ माजी की बच्ची? जो अंगुठी चुराई वो निकाल माजी मैं मैं क्या मैं मैं कर रियें बकरी की तरा? जो आूठी चुराईे वो बता? जो और माबाप क्यो लाएं माजी! आप मुझे डाठीए मारे गाली दीजिये कुछ भी करिये पर मेरे माबाप को कुछ मत कहिए वाह क्या बात है तेरा बाप कहीं का राजा माराजा है क्या कंगली कहीं की ये चोर बेटी मारे घर में बेश दी चोरी करने को निकालें गुठी चोर खांदान से मा जी मेरे खांदान पे मच जाईए संतों से बाल लडाती है मा आदिया इसका है माती क्यों मारी तू इसे मारो ना तो क्या आरती उतारो इस चोर निकी के बात हो कुछ बतावेगी भी यह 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 इन बालकों पर दांद बढ़ते रहेगी मेरी एक तोले क्यांग उठी थी वो सब्सक्राइब नहीं हो और इसकी तो में खाल उता हुए तो इसके भोड़े पनका इतना फाइदा उठा रही है ओ तू आगिया इसका इमाती अपने कमरे में जा और यहां को भी आसे लेकी जा हम चटती चले जाएंगे तो यहां खागेते ठीक है ना ठीक है चलो ता मंदर यह क्या कर रहे हैं आप हमें अभी चलना तू भी तैयार हो ले पर मेरी मेरी बात तो सुनो अरे तरी बात सुन राखे बीज़बर अब तू मेरी भी सुन ले यूगर महारे रहनलाक नहीं है देखो वो हमारी मा है हमें डाटिंगी भी और हमें मारेंगी भी वो मा है जो चोरी की जूटे सचे इलजाम लगावे मारे पिटे तुझे तू तयारोला में चलना अभी आप अभी बहुत गुस्से में है एक बर आप ठंडे दिमाग से सोचिए हम उने छोड़के नहीं जा सकते वो हमारे माता पिता है हमारे भुजूर्ग है हमें उनकी देखभाल करनी पड़ेगी कर तो रही तू देख बार क्या मिल रहा तुझे थपड़ जूटे सचे इलजाम तू लिकर लें आता है न मात तेरे में किस दिन जित्ते जीमाग लगा देगी वो भी देखा जागा पर आप मेरे कहने से रुख जाईए क्या मैं तुझे ब्या करके इस मारे इस घर में लेक होगा पर तड़की चलना पड़ेगा भगवान तू किस मिट्टी की बनाईर सुझाता तेरे अंदर इपनी सेहन सकती तू सच में देवी है देवी आई लवी सुझाता आई लव यू तू अब कद कुझ आ रहे हो हाँ? चला तो जाओ पर डर सा लग रहा है डर काई का? इतने बड़े घर में मेरी हिम्मत न पड़े पाधर ने की ऐसा क्यों कह रहे हो तम वे देवता समान आदमिया देखे न हमारी छोरी उनके कितनी तारिप कर रही है अरा वो घर उनका न हमारी अरे जाओंगा तो सही लेके क्या जाओंगा पिताजी मुझे लेके चलियो तुझे तो ले जाओंगा अमारी बीटी का घर है फिर भी कुछ ले जाना पड़ेगा रस्ते में मार्कीट पड़े मिठाई ले जीए फल ले जीए अरे तु एक हाथ धोर विखवावेगी कोई अपने बच्चों की खुशी के लिए सब काम करने पड़े हैं विख जान देखा दोर विख जाओगा तो तम क्यू घबरा रहे हो तम ठाट से जईयो अरे वहां मिलाई सलाइबी तो करनी पड़ेगी मिलाई करियो तम कम सकम दद्दस उरुपे की मिलाई करियो कदी मां ऐसी जिन्दगी जियोगे और मेरी बात ना मनोगे ना तो जिन्दगी नरक बंजागी नरक उन दोनों की तरह ना मुझे ना जीना उन दोनों की तरह मुझे तो राजा बनके जिना राजा बनके बता तेरी कौन सी बात माननी है सारी बात माननी पड़ेगी मेरी सारी बात मा निमाμε νमाम देखओ मैं अपने गंददे कितना माल लाई हो भौत माल लाई मेरी राणी भौत माल लाई यो मैं सोरा मल बढ़ जागा और तुमें मिलेगा ठेंगा ऐसा न हो सकता ऐसा ही क्रूष सबेरे कईो ठीक है अब vu to इताजी? पिताजी नमस्ते नमस्ते बेटा ये जाडू पोँछा पिताजी वो मेरी सास और देवराणी मुझे कुछ काम ना करने देती न तो मनने भी या जित कर लिए कि सारा काम मैं करूँगी और तम दोनों आराम कर लो कोई बात ना बेटा आये न पिताजी अंदर चलिए पिताजी अंदर चलिए राजू चल मा जी ये मेरे पिताजी और ये मेरा भाई राजू है अच्छा ये विखारी भी यह यह आ गया धक कहिं का बहुत बड़ा जाल साज है तू अमारी जायदा ता रपने के लिए ये चोरनी बेटी हमारे कले बांदी माजी मेरे पिताजी है मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ प्लीज इन्हे कुछ मत कहिए माजी इनकी गाओं में बहुत इज़त है इच्च थारा होती होगी मारा यहां तो कुट्ध जितनी भी ज़तना होती माजी बस बस माजी बस माजी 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 मत रूँ मत रूँ यह अच्छ गलती हमसे हुई है हम इस घर में यहाना चाहिए था इस घर को देतने कि हमारी हैस्यत नहीं है गलती हमसे हुई है तेरी शादी करने से पहले है इस घर को एक बाड़ देए के हम किस पर रहे हैं बेटी की शादी कर रहे है चल बेटा राजू पर पिता जी दी दी इसका खुशूर वार में हुवेड़ा इसका खुशूर वार में हुवेड़ा इसे भी ले किजा के मता जैर मिला कि लाए हो नही पादी नहीछ बादी नहीं झाल और जोही गाई अब क्या होगा अरे के बात हुई भात तो बाहत बड़ी आ अरे बहुत बड़ी बात करना सा पहला है होस में तो आता मैं तो होस में हूँ तुम भी मेरी बात होस में आके सुन लो तेरी कोई बात नहीं सुननी, जा भागो जब तेरे न अज़े से उतर जावे तब आए हे यो क्ये कावा है इसकी सुन तो लो जब तू कह रही है तो सुन लेता हूँ बता तुझे कह चाहा मुझे बटवारा चाहिए बटवारा? बटवारा कौन सा? इस पूरी जैजात का अरे कौन सी जैजात का? जो हमारा बाब्बा तुमा ना चोड़ गया उसका रहनी दे बटवारे को तुझे देजबे इतना मिला पहला उसे समाल ले उसके बारे में तो सोच भी मतलियो वो मेरा मेरा मुझे मिला है बटवारा होगा इस जैजात का और अभी होगा अभी अभी तुझे ने मिलने के एक पाई भी जा खेल खेल तो मैं ऐसा खेलूगा कि तुम देखते रह जाओगे जा खेल लिए खेल जाए आता है छोड़का ऐसे बहु के पास चल खड़ाओ कहां रहेगे सवेरी के गई वाए कहीं दूसरी रिष्टेदारी में तना पहुंच गए अब तक ना आए आ तो लिये लए सब ठीक है हमारी छोरी के घार वह खुद बढ़िया है सब राजाओं महाराजाओं जैसा मकान है उसका हमारी उन्होंने इतनी इज़ट करी क्या बताऊं तुझे खाने पीने में इतने सामान रखा उन्होंने समझ में नहीं आरा क्या छोड़ों और क्या खाऊं मा, पिताजी जूट बोल ले उन्हों नहीं भाम बेटन भी नी दिया और पिताजी को थो बहुत बूरी भली गई क्यों मुझे? बहुत बड़ी गलती हो गई, शान्दी है बहुत बड़ी गलती हो गई हमने अपनी बेटी को इतने प्यार से पाली थी पढ़ाया लिखाया और उस घर में उसकी हालत रो मत रो मत चुप हो जाओ तम मिल्कुल भी रोते अच्छे ने लगते बगवान पर भरोस्ता रखो सब ठीक हो जाओगा पात मुन दोला तुम मैं खाना लगा रहीं तुम्हें चुप हो जाओ अब तू बैट बैटा मैं तुम्हें जो खाना ला रही हूं कि रोख नपिता जी चुप हो जाओ नपिता जी चुप हो जाओ सुजाता तरह यूहाल के बात है आज माना फिर मारा के नई तो कुछ मुझ भी नहीं मातों बहुत अच्छी है था बहुत अच्छी है मुझे पता कितनी अच्छी है के बात तुई बता ना इसी कोई बात नहीं है आप आप हात मुझ धोलो मैं मैं खाना लगाती हुआ सुजाता बता के बात है अच्छी आज पिता जी और राज वायत बस बस मैं समझे आप मैं आया नहीं नहीं आप मत जाओ अब बात हो जदा आगा बढ़ चुकी है में पर सहन नहीं होती ही बात आप बात नसे में नहीं हूँ नसे में मात तू तुछा में रिश्टेदार के नोकर बढ़ने के लाइक भी न है वो तेरि भढ़ु का पिता जी तार उसका बाई था तेरा संधी ता वो संधोष का संधी बढ़ने की उसकी वाकात है अरज दिशे तु बहू बहू कहता है शुकरमना उनके गेल मेंने इसको धक्य मारके नहीं निकाला अच्छा तो पड़ी भू को दख्या देती है संधोष वह करती है जो संधोष चाहती है अगोद नसाहिमा इ कुछ नहीं के इसका तुम फाइदा रहे हो इसके अंतर आत्मा के वाज भी के कहती होगी अगर भगवान ने तो दख्का दे दिया ना तो दख्के खाती फिलेगी तू कुछ भी कर देन कि निया तेरे कदी नहीं हो सकते चल कि चलो देख लिया तेरी सेवा का इन पत्थरों का कोई फरक नि पड़ने वाड़ा मैं फिर कह रहा हूँ छोड़ देस घर को नहीं हम घर नहीं छोड़ सकते मैं मानती हूँ कि मा गुसेल है लेकिन मन की बहुत साफ है हाँ बहुत साफ है पस्तावगी तू आप ये कैसी बात कर रहे हो आप जरा सोचिए राहुल भाई साब 24 घंटे दारू की नशे में रहने लगे हैं मा पिता जी बूड़े होने जानाई रोज तु पिट रही है तुझे फिर भी इस घर की जिनता रोज तेरी बेश्टी हो रही है फिर भी तुझे इस घर की इजटकी पढ़ रही है तुभी है कमाल की मन करा तुझे सेल्यूट करूँ महमान आपने जो बात बताई उसे सुनके हमें बहुत खुसी हुई माना की सुमन हमने बहुत लाड़ प्यार से पाली है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो गलत करेगी और हम उसका साथ देंगे जी मोसा जी छेतर में किसी से पूछ लो कि चोधर रगुबीर सिंग सही का साथ देते हैं गलत का नहीं हमारी नाड कर सकती है पर हम कदी गलत का साथ नहीं दें मुझे पता मोसा जी जबी तुम थारे धोराया हूं मारे घर को बरबाद होनता है बस तमी रोक सको महमान चिंता मत कर मैं एक दो दिन में ही आ लूँगा बहुत बहुत महरबानी होगी महरबानी की के बात है यो तो रिष्टेदारी का फर्ज अबिया अगर एक दूसरे पर मुसीबत आवे तो साथ देना चाहिए उसका बहुत अच्छे विचार है मोसा जी आपके अब मुझे आग गया दो मेरी बात का ध्यान राक्यों पूरा ध्यान राखा जाग महमान पूरा अच्छा राम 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 जी राम राम किसी के हाथ चुडवा दूँ ना मैं मोटता कर ले रहूं मैं लिकड़ जा हुआ देख के इतने बड़े हैं बैठो बैठो और सुनाओ बस सुनाना के है एक मामले में सलहासी लेना आयते हाँ जी बताओ मारे लायक और मारी समझवा आएगी तो सलह बिल्कुल देंगे के बात थी बताओ बात ये थी जी कि उराहुल तो सराब छोड़ता नहीं और इसके साथ रह के ह हमारी बिटिया भी ऐसी होगी और हमारे पास जो भी है वह सभी नीका है हाँ जी बिल्कुल इसमें के सक है मैं सोच रहता है यह दोनों बच्चे तो धारूपीन लगे जो मेरी प्रोपर्टिया उसे भी बरबाद कर देंगे तो क्यों ना मैं अपनी प्रोपर्टी को गरीब मुझे करना पड़ेगा मैं तो यह आपको बताने आया था कि कला आप नून कहले लगो महारे काननों में को नहीं लिगाड़ी थी अच्छा जी राम राम लाम को हुआ है हुआ हुआ है तेरे पापा? मेरे पापा के बारे में एक बिशब्द उल्टा सुधा मत बोलियो, मैं सुझाता नहींूं। बहुत तु तो यूँ नाराज होगी, मैं तो यू कहूती कि तेरे पापा सारी जायदात गरीबों मेदान कर रहे हैं। कोई हराम का माल है, ऐसे कैसे गरीबों मेदान कर देंगे, मैं अभी पापा से फोन लगा के पूछती हूँ, आखिर चल क्या रहे हैं। कि जमीन जायदा जब तक तेरे नाम ना हो जा, जब तक तु थोड़ा बहुत काम कर लिया कर, उस राहूल को भी समझा ले, दारू ना पिवे, और जब तेरे नाम प्रोपर्टी हो जावगी, उसके बाद तु खूब खेलिए, ये चुडेल खेलन देवे हमें। इसी की ही सारी प्लैनिंग है, इसी नहीं सुदीर को भढ़का के और मेरे पापा के पास भेजा है। अच्छा, इसको तो में देख लूँगी, चला मेरे साथ, मैं देखूंग आज इसको, ए बाहर निकल, जी माजी, माजी की बच्ची, सुदीर को बढ़का के, सुमन के घर क्यों बेचा, नहीं माजी, मैंने नहीं भेजा, अच्छा, तू जादा बोली बन रही है, तू चाह माजी, ये बिल्कुल गवार है, और ये सोचते हैं कि हम भी इसकी तरह बिल्कुल गवार बन जाए, और इसी नहीं भेजाए सुदीर को मेरे घर, हमें तेरे तो कोई मतलब ना, तुर जैसर है, हमें मतलब है तो रहा होता है, जो बरबाती रहा पे चल रहा, जूरो कर ना हम इसको अभी इसी बद बहर से भार निकाल दूए, माजी, नू सोचरवी से कोई ना है, तु बढ़ाया इसका हमायती बनने, हाह, हूं मैसका हमायती, इसको भी आसे लेकिजा, सब्सक्राइब, माजी, ये क्या कर रहे हैं आप, जो नो निकल जाओ इसकर से, और अपनी सेकल म सुजाता, बहुत हो लिया, सुजाता, तेरी समझदारी, तेरा भोलापन और तेरा सेवभाव, इस नर्ग में उसकी कोई कीमत नहीं है, अब हम यहां नहीं रहेंगे के करूँ, घणा दुखी कर राख़ू, समझ मैं यारा के करूँ, के ना करूँ, हरीशत बात करता हूँ हाँ सुदीर, हाँ भाई हरीश, क्या होगा, अरे घर में राड कर राख़ी है, अरे वो तो मुझे सब पता है, पर आप क्या नहीं बात होगी, अरे माने दिमाग खराब कर रहा क्या है, आज तो काडने की भी केरिये घरते हैं, तु एक काम कर, मैं तेरे लिए जमीन देख रखी है, सोयोबी का जमीन है, जुताई और बुगाई हैं कर, कर और खा मोझ में रह, समझे सासाथ सब ठीक हो जाएगा, ठीक है भाई अरे चायवाई नहीं बनाई के, आज तो अकवार पढ़ने में भी मज़ा नहीं आ रहा, आज चायवाई कुछ ना मिले, अकवार पढ़ रहे हो, कौन सा पाहर तोड़ रहे हो, अरे सुमनते कहदे हो बना देगी चायए, पिता जी मुझे ना है टैम, मैं तो जा रही हूँ अरे तम काँ चल दी तड़की तड़के, इसकी सहली का जनम दिन है वहाँ जाना अभी, अरे जनम दिन तो शाम को है, तड़के तड़के क्यों चल दिये, टेम टू टेम जांगे, रास्ते में से हमें शॉपिंग भी दो करनी है, सिखालिया थोड़ी चले जाएंगे, अरे तू बैट चाए मैं बणा के लाँ, ना बेटी तू अभी आईए, तू अराम कर, मैं लाती हूँ चाए बणा के, मा तू मुझे बिठा बिठा के मोटा करेगी के, तू बैट मैं जा रही हूँ चाए बना ला, बेटा आप घर तो छोड़िया है, अब करोगे क्या, करना क्य है जी, हरीश की गाँ को एक जमीदार है, वो भार जा रहा है, सोभी के जमीने, ट्रेक्टर ट्रोली सारा बार दाना, उसकी जमीन बोलूआ, और उसी के घर पर रहलूआ, वो तो ठीक है, पर अकेले करोगे कैसे, वो भगवान कुछ ना कुछ इंतिजाम करेगा, तम हो पित सब आइडिया है, कोई ऐसी बात हुई तो वो ही आजागा, वैसे के हम हमेसे के लिए लगुए है, थोड़े बहुत दिना गुस्सा है, सांत हो जागा, सब ठीक हो जागा सुनो, पहले रोटी खालो काम बाद में करना, अच्छा सुना गह 파ई मला हो लाओ जापा चालो काम दाइड़े हैस के लिए लाओ तो जागा ले मेरे कमरे में ठीक से पोज अलगाए कर अलगाए कर अलगाए कर चीक है वैटा अगर अगर हाँ इन्हें में लगी रहोगी चाय बना के ले किया ओपर हाँ बेटा हाँ पोचा लगा के पदों को पाणी देते ना फिर ठीक है ले कि इन्हें भी दो दिये कि यह ले इसे भी ठीक से दोना कैसे दबा रही है सही से दबा क्या कर रही है ठीक से दबा कि सुदीर के पिता जी सच कहों थे मत कर इस बवब पे अत्याचार बगवान से डर कि आज अब धरंबीर मट्रू ननी तम कैसे आप कि माजने निकाल दिये हमने सोचा हम भी हैं आजा कोई बात ना जैसे हम खा रहे ऐसे तम खा लियो चल तो पर भभी का रोटी बन वाले चलके ठीक है भाई जब से तु घर से निकला मैंने तुझे बहुत डूंडा मुझे तु कहीं नहीं मिला मुझे राउल ने बताया मेरे पर रहा नहीं गया और भगा तेरे पाज चलाया बई धरंबीर तने यू काम बहुत बढ़िया करा तू आ गया तो ऐसा दगरा पुरा गाम मिलन आ गया हो बहुत अच्छे टेम पर मिलन आया तू मैं रोटी बनवा दू हाँ खाना भी खावंगे और एक काम भी था भई देख इस टेम पैसे देले तो मेरे पहन नहीं पैसे की बात ना है तेरे पैसे तो वैसे भी देने हैं बता के बात है क्या बता हूं भाई तुझे पता क्यों विया पहले मैं ही मिलिया हूं परको दिक्कतना है भात्राब गर ईयू चेनल पचासाइद में और बुञाले कोई दिक्कतना उससे वुला ले ठीक है ना ले रोट्टी खा बई हाँ हाँ रोट्टी खावंगे के बात है के बात होती मैंने तुम से कही बटवारा करने की पर तुमने अभी तह कोई जवाब नहीं दिया अरे कौन सा बटवारा अब तो सुदीर भी घर छोड़के चला गया तुम तो मेरे हिस्से का भी उससे ही देदोगे अरे वह अपने हिस्से की आज घर को इस घर का नास मत करें इस घर का तो नास होका रहेगा जो आज बटवारा ना हुआ इतनी बार कैली तुमारी कान पर मैं दूँगा तो यह इस्सा रुको रुको चलो यहां से यहां से सीधु उंगली से गी नहीं निकलने वाला उंगली टेड़ी करने पड़ेगी देख लूगा तुमारी टेड़ी उंगली में लो रोटी खालो क्या हुआ आप कैसे परिशान हो रहे हो यार पता ना मा पिता जी कैसे होंगे हाँ मुझे भी उनकी बहुत चिंता हो रही है पर कोई ना समय के साथ सब ठीक हो जाएगा आप रोटी खाओ अब भोट सैन कर लिया और सैन नहों है ये बुड़े बुड़िया ना देवे हमें कुछ भी अपना इंतिजाम हमें खुद करना पड़ेगा समझे तुम के कर सके हैं हम के कर सके हैं सुनो मेरे कान में चल के बात रात को कैसे परिसान मुझे दो लाग की जरूरत है अभी इसी वक्त दो लाग पर मांग रहा मैना देने का तुझे दो पैसे भी तू तो अभी देते का तेरी तो मैं देखूंगा तुझे इसे छोड़ो इसे छोड़ अरे छोड़ तूभी चल तूभी के करेगी यहां ले पकड़ अपनी पोसाग और इनके गुर्ते बजा में भी इसी में है और यहां दिखाई मत देजी यह कोई चा भी यहां चा भगो अँट अब्गा क अपना भी मत अज़ कोई प्सक्राइब तूभी यहीज है तू भी कोई तूढ़ तू़ी तूब अग्णा कि अश्गा आग उप्तू़ नग्ड़ी से ले खेंग you अब्गा के टूब्गा के वाधना यहां तुब आल तूब ने जान देशने, इसमें कोंदे सोले जाजा के रिये, हाँ, चल, चल, उटे, चल, तारू से, चल, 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 माँ पिताजी, अरे सुनो, देखी, माँ पिताजी गहां जा रहे, पिताजी, माँ पिताजी, माँ पिताजी, माँ, सुजाता बेटे, मुझे माप कर दे, तुझे समझ नहीं पाई, देखी जैसी बहु को घर से निकाल दिया, तुझे मारा, पिता, जाने क्या, कैसे तम किये, मैं समझ नहीं पाई, मुझे माप कर दे, बेटा, अब तब बात कुछ समझ में आगई उटी, तेरी, नहीं, नहीं, मा, पिटा जी, चलो घर चलो, चलो मा, चलो, धरमविर भीया, ये सब के नाम की लिस्ट है, और ये रजिस्ट्री के पेपर है, तो आप ले जाके न, इसमें नाम देख लीजिएगा, जिस जिस के हैं, आप उसे दे दीजिए, अरे हाँ, ये भी कह दिये, चिस चिस को मैंने प चारण ब्याज दे दिया, अर मा, उसका कि रहा उतना औरों के गहने रख राखें सोनने के, बेटा वो राहुल और राहुल की बहुने बेज खाए, अच्छा मैं चलो, आओ चलो, कागदिया मैं, अच्छा किया न, उन्हें वहाँ से निकाल दिया, अब देखो, कैसे ऐशोराम की जिन्दगी चीरे, अरे ये काम तो हमें बहुत दिन पहले कर देना चाहिए था, पिता जी तम क्यों परेशान हुए यहां खेतों में, अरे बेटा, तु कितनी मैनत कर रहा तुझे देखना आयते हम, देख, एक यो बेटा, कितनी मैनत कर रहा, एक तेरा वो लाडला, जो स्त्रावी बनका वह यासी करता फर रहा, चलो भई, बहुत होगे तुमारा, चलो, खड़े हो हैंसे, बहुत होगे तुमारा, चलो, खड़े हो, पैसे नहीं तुमारा, चलो, चलो, खतम होगे तुमारा, चलो, चलो, निकलो, अबे चलो, कितनी मार बोलने पढ़ागा, चलो, खड़े हो, निकलो, अरे, अब क्या करे झाल झाल दरो नहीं मैं तुम्हारे साथ हूँ चलो तुम चलो कोई बात ने झालो कोई पीशारे साथ हूँ मीकाशी मुचारे साथ हूँ मैं ऐसी नालायक ओलाद को एक फुट्टी कोड ही निदुआ जो अपने साथ ससुर और भाई-भाव्वी की इजत करनी न जानती हो मैंने एक वसियत लिख दी है मेरी जायदाद की पाई-पाई मेरी बेटी सुमन और उसके पती की होगी लेकिन तब जब ये अपने साथ ससुर और भाई-भाव्वी की सेवा करें और उनके साथ मिलके रहें नहीं तो सारी जायदाद गरिबों बाट दीजा चाचा जी चाचा जी मुझे आपसे कुछ कहना तो नहीं चाहिए लेकिन मैं फिर भी कहना चाहती हूँ चाचा जी बेशक आप गरीबों को कितना ही दान दे दीजे लेकिन वो आपकी बेटी और दामाद हैं आप अपनी बेटी से उसका हक मत चीनिए मैं कोई हक ने चीन रहा ना मैंने कोई वसियत लिखी इन मूर्खों को लाइन पे लाने का एक बहुत अच्छा रास्ता है देख परिवार के साथ खड़े हैं कितने सोहने लग रहे हैं धन्यावाद चाचा जी कोई बात नहीं बेटे देवत जैसे भाई देवी जैसी भावी और भगवाल जैसे मादा पिता इनको बहुत दूख और तिया चार करें मुझे माप कर दो मुझे माप कर दो सुबे का भूला भटका साम को घरा जाए उसे बूला नहीं कहते मेरे भाई अपने तो अपने होते हैं देख राहूल तेरे भाई ने सुधीन ने खेतों में कितनी महनत करें सोना होगा आया है अब मैं चाहता हूं तोनों भाई मिलके खेतों में महनत करो और अपने घर को आगे बढ़ाओ हाई तिन तिन की परो फटी दॉलन देखाई हाई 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 होगा घर आपकी नास नास रहने काको करते हैं नू सोचिया भी से कोई ना तू बढ़ाया इसका इमातिक उन्ने के लिए चन्ट निकड़ कर तो अपने तो अपने होते हैं तो देख राहूल सुदीन ने अपने पसिने की महनद करके हैं तो में सुनना होगा रख साब अपने तो अपने होते हैं देख रहूल तेरे भाई ने सुदीन ने खेतों में कितनी महनद करके सुनना हो गया है अब मैं चाहता हूं दोन्यों भाई मिलके खेतों में मैनद करो और अपने घर को आकर बढ़ा हूँ हाए तिंदिन की प्रोपटे दोलत हूँ तो अप्पी दिस्तने की